सबी साथियों को मेरा प्रेम ब्रह नमस्कार मेरा नाम हर्यूम है और मैं इस समय टीजटी हिंदी पोस्ट पर केवी नंबर टू विजय वाड़ा मैं पोस्टेड हूं केवी की तयारी करने के लिए इतना अच्छी से समझाना एक डाउट किलियर करना कभी भी फोन करो हमें से फोन उठाना सर नो अटिट्विट आई सर रियली लाइगे सर एंड मैं अपने सभी सातियों से भी कहना चाहूंगा जो भी समय त्यारी कर रहे हैं कि आप सब भी बेज़े सरका भरक्यू सहरू सब्सक्राइब दोस्तों अभी आप सुन रहे थे मिश्टर हर्यों को जो हमारे जो हजार अठारा के अंदर के विस में वकेंसी आई थी उस दोहजार अठारा के बैच के स्टुडेंट रहे हैं और जिनका के अंदर एज टीटी सेलेक्शन हुआ था इसमें आप देख सकते ह हैं हर्यों जी है और देट ऑफ ज्वैनिंग चोबीस आठ दोजार उन्निस थी और इसी तरीके से 157 बच्चों ने उस समय हमारे किया था और कापी सारे बच्चों का सेलेक्शन हुआ था जिन में से कई बच्चों को हम पिछली बार सेमिनार में भी आप लोग उन से मिले थ सेमिनार के दोरान भी आप लोगों से मिलाते रहेंगे और इस तरीके की वीडियोज भी आती रहेंगी तो अगर आप 2021 के अंदर के वीएस डियसस्वी एन्वीएस या किसी भी टीचिंग एजाम के तयारे कर रहे हैं किस में 22 में 23 में तो आप लोग जुड़े रहिए और आ नाम स्पेस सीटी और स्पेस आपका सब्जेक्ट है पी आर्ट अगर है तो पी आर्ट टी टीजटी है तो सब्जेक्ट कौन सा प्रिंसिपल वाइस प्रिंसिपल है तो भी बताएं तो आपने के वीएस स्पेस नाम स्पेस सीटी और स्पेस में आपका सब्जेक्ट ये पास कब है किसका वेकैंसी आई किसका नोटीपे कसा आया किसके लिजिबिलिटी क्या है यानि तमाम चीन्दे वाच्चप के मैदम से भी आपको अब मिलती रहेंगी तो और अगर आप घर बैठकर इसी तरीके से तैयारी करना चाहते हैं हनाके हमारे लेकिन कुछ बच्चे शिरफ घर बैठकर के किताबों से मैट्रियल से पढ़ना चाहते हैं जैसे बाकी बच्चों ने तयारी करके सेलेक्शन लिया है तो इस तरीके के सारे के सारे हमारे नोट्स हैं जो आपको पूरे भारत में ओल ओवर इंडिया के अंदर आपको कोरियर के माध्यम से और स्पीट पोस्ट के माध्यम से पूरे भारत में बेज़े जाते हैं आप इस नमबर पर कोल करके वाट्सब पर बात करके इनको ओडर करके मंगवा सकते हैं यह आपके चाहे आपका जन्रल पेपर हो चाहे आपका सब्जेक्ट स्पेसिपिक हो दोनों ही करता है हर किसी के लिए स्पेसल बेजा जाता है तो आज की वीडियो में इतना ही चाल को सब्सक्राइब करें बैल आकन को प्रेस करें और हमारे साथ जुड़े रहने के लिए आप हमारे साथ हमेशा बने रहे हर सोचल साइट पर